नमस्कार फ्रेंड्स, मैं हूं Yogesh Vyas, computer digiclass में आप सभी का स्वागत है। आज के lecture नंबर 192 और Excel के lecture नंबर 64 में हम देखेंगे pivot table part 4। ये वीडियो में हम फिल्टर के बारे में सीखने वाले हैं, वो भी slicer के साथ। तो चलो फ्रेंड्स शुरू करते हैं। फ्रेंड्स ये है माइक्रोसॉफ्ट Excel 2019 और आपके सामने एक छोटा सा डेटाबेस है और ये डेटाबेस में से हम एक pivot table इंसर्ट करने वाले। चलो मैंने pivot table इंसर्ट कर दिया है और pivot table में डेटा सिलेक्शन है और न्यू वर्कशीट रख के मैं ओके प्रेस करता हूँ। चलो ये pivot table मैंने सिलेक्ट करके रखा है। अब चलो मैं यहाँ ले लेता हूँ सोशल कैटेगरी को मैं रो में पेस्ट करने वाला हूँ और रिलीजन को मैं कॉलम में पेस्ट करता हूँ और स्टूडेंट नेम को मैं वैल्यू में पेस्ट करता हूँ। जैसे आप देख रहे हो मेरे सामने एक छोटा सा टेबल बन चुका है। Pivot table को हम थोड़ा सा मॉडिफाई करेंगे, जैसे कि हमने ऑल बॉर्डर लगा दिया है और कॉलम को छोटी बड़ी कर देंगे ताकि अच्छी तरह से हमें समझ में आए। चलो इस तरह से हमने ये प्रिपेयर कर दिया है। अब यही टेबल को हम एक बार कॉपी करेंगे फिर से। कॉपी करने से पहले आप देख रहे हो जहां पर वैल्यू नहीं है वह हमें जीरो दिखना चाहिए। कॉलम सिलेक्ट करेंगे, एनालाइज में जाना है, ऑप्शन में चले जाएंगे, वहां पर फॉर एम्प्टी सेल जीरो लिखेंगे और आगे बढ़ेंगे। ओके प्रेस कर दिया, ये चलो हो चुका। अब ये pivot table को हम कॉपी करने हैं, यहाँ पर कॉपी करेंगे, हमने पेस्ट कर दिया। चलो टेबल कॉपी हो चुका है। अब यही टेबल में से सोशल कैटेगरी और रिलीजन हम निकाल देते हैं, इनकी जगह हम लेते हैं बैंक नेम रो बना देंगे और जेंडर, ये जेंडर को हम कॉलम बनाएंगे। चलो इस तरह से आपके सामने कुछ डेटा रेडी है। हम इसे थोड़ा सा छोटा कर देंगे, हमें दिख रहा है। चलो ये जो कॉलम है ये कॉलम को हम लेफ्ट अलाइनमेंट बना देंगे। चलो इस तरह से दो टेबल ऑलरेडी प्रिपेयर हो चुके हैं। अगर चाहो तो आप इसे डिजाइन चेंज कर सकते हो। चलो हमने ये डिजाइन चेंज कर दी है, इस तरह से हमने डिजाइन चेंज कर दी है। चलो आज हम फिल्टर यूज करने वाले हैं। फिल्टर के लिए हमारे यहाँ पर जो बॉक्स है वह हमें ड्रैग एंड ड्रॉप करना है, क्योंकि हमने आज तक फिल्टर यूज नहीं किया है। तो सबसे पहले हम ये टेबल सिलेक्ट करेंगे, pivot table. ये pivot table हमने सिलेक्ट कर लिया है। अब हम स्टडिंग क्लास को फिल्टर रो में रखेंगे। जैसे यहाँ पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर देखो एक सोशल स्टडिंग क्लास नाम की एक फिल्टर हमारे पास ये फिल्टर रो आ चुकी है।
और एक सेक्शन भी हम फिल्टर में रख देंगे ताकि ये स्टडिंग इन क्लास और सेक्शन दोनों को फिल्टर कर सके। जैसे हम स्टडिंग इन क्लास को सिलेक्ट करेंगे, हमने स्टैंडर्ड टू सिलेक्ट किया, ओके प्रेस करेंगे, आप देख रहे हो यहाँ पर स्टैंडर्ड टू में कितने बच्चे ओबीसी, एसटी और जनरल है वो यहाँ फिल्टर हो चुका है। अब स्टैंडर्ड के टू के अंदर हम ए भी ले सकते हैं, ए के अंदर कितने बच्चे वो हम फिल्टर कर सकते हैं। अब दोनों फिल्टर को हम क्लियर भी कर सकते हैं। चलो हमने ऑल सिलेक्ट कर लिया और हमने यहाँ पर भी ऑल सिलेक्ट कर लिया, तो इस तरह से हो चुका है। चलो हमारे सामने ये आ चुका है। लेकिन अब अगर मुझे मल्टीपल स्टैंडर्ड चाहिए तो मुझे यहाँ सिलेक्ट करना है और इस तरह से मुझे दो, चार और पांच इस तरह से सिलेक्ट करना है। तो इसी तरह हमें बच्चे की काउंटिंग यहाँ मिल सकती है। और हम लेंगे ए, यहाँ पे मल्टीपल ए और सी दोनों लगा दिया, इस तरह से स्टूडेंट आ चुके। ये फिल्टर हो सकता है। चलो हमने ये फिल्टर लगा दिया, लेकिन इसके लिए हमें क्या करना होगा, तो ये फिल्टर के लिए हमें इससे भी फिल्टर डिफरेंस से अलग से लगाना होगा। हमें डिफरेंट फिल्टर फिल्टर नहीं लगाना है, एक ही साथ दोनों फिल्टर हो जाए इस तरह से करना हो तो किस तरह से करेंगे। तो फ्रेंड्स इसके लिए एक छोटा सा ऑप्शन है यहाँ पर और इसे कहते हैं हम slicer. तो आज हम इंसर्ट slicer करेंगे, हम slicer का यूज करेंगे। इंसर्ट slicer, हम जैसे इंसर्ट slicer पर क्लिक करते हैं हमारे सामने slicer की ऑप्शन आती है। यह हमारे सारे कॉलम दिख रहे हैं। आपको कौन कौन सी फील्ड में slicer लगाना है वो पूछा जाएगा। चलो हम लगा देते हैं स्टडिंग इन क्लास और सेक्शन, दोनों के बीच में हमें ये लगाना है। हम ओके प्रेस करेंगे, जैसे आप ओके प्रेस करेंगे आपके सामने दो फिल्टर आएंगे। आप देख रहे हो इस तरह से आपके सामने दो फिल्टर आ चुके हैं, दोनों डिफरेंट डिफरेंट फिल्टर हैं। चलो ये फिल्टर, जैसे फिल्टर को सिलेक्ट करोगे आपको यहाँ फिल्टर का slicer का एक ऑप्शन दिखाई देगा। ऑप्शन मेनू नहीं आएगा, जैसे बाहर क्लिक करोगे कोई मेनू एक्टिव नहीं है, लेकिन slicer को मैं एक्टिव करता हूँ तुरंत ऑप्शन मेनू एक्टिव होता है। वो ऑप्शन मेनू के अंदर चले जाओगे आपको slicer की स्टाइल दिखाई देगी। आप जिस तरह से स्टाइल रखना चाहो रख सकते हो। चलो मैंने ये स्टाइल वो सिलेक्ट कर ली तो ये हो चुका है। मैंने ये slicer को सिलेक्ट किया और यहाँ से मैंने ये स्टाइल ले ली, तो इस तरह से मैं सिलेक्ट कर सकता हूँ, ये हो चुका है। ये slicer को मैं सिलेक्ट करता हूँ और मैं मुझे एक सिंगल कॉलम में सारे ऑप्शन दिखाई दे रहे, लेकिन मैं अगर चाहूँ तो यहाँ कॉलम बढ़ा सकता हूँ। मैं इस तरह से चार कॉलम में बना सकता हूँ और इस तरह से मैं slicer को मॉडिफाई कर सकता हूँ। जैसे मैंने इस तरह से slicer बना दिया है, ये slicer मेरा बन चुका है चार कॉलम में। और ये slicer है, इस slicer को भी मैं चेंज कर सकता हूँ, इस तरह से छोटा बड़ा कर सकता हूँ, ए बी सी इस तरह से रख सकता हूँ या तो बढ़ा भी सकता हूँ। चलो हमने ये बढ़ा दिया है, चलो हम slicer बड़ा कर देंगे, इस तरह से हो चुका है। अब आप देख रहे हो जैसे मैं वन पर क्लिक करता हूं, आप देख रहे हो यहाँ पर, यहाँ पर एक है और यहाँ ऑल है। अगर मैंने यहाँ बी सिलेक्ट किया, आप देख रहे हो ये फिल्टर बी, यहाँ वन और बी है, यहाँ एक और बी है। मैं slicer, दोनों slicer को इधर ले लूंगा, आपको अच्छी तरह से दिखाई दे। चलो मैंने इस तरह से सिलेक्ट किया, मैं ए सिलेक्ट करूंगा तो वन ए, इस तरह से यहाँ रिपोर्ट, यहाँ पर भी फिल्टर में चेंजेस होता रहता है। और आप देख रहे हो यहाँ पर भी ये टेबल के अंदर कोई चेंजेस दिखाई दे रहे, सेवन हंड्रेड एटी वन है और यहाँ फोर्टी टू है। जबकि मैंने दोनों फिल्टर को यहाँ से अगर क्लियर कर दिया तो इस तरह से होगा 781, यहाँ पर भी 781। मेरे slicer का इम्पैक्ट सिर्फ और सिर्फ यही टेबल पर होता है, ये टेबल पर नहीं हो रहा है। तो मुझे दोनों टेबल पर एक ही साथ ही इफेक्ट लाना हो तो कैसे करेंगे? सिंपल सी बात है, हम यहाँ से सबसे पहले फिल्टर को क्लियर कर देंगे। चलो हमने फिल्टर को क्लियर कर दिया है। अब ये फिल्टर, ये slicer को हम सिलेक्ट करेंगे, ऑप्शन मेनू में जाएंगे और रिपोर्ट कनेक्शन में जाना है हमें। रिपोर्ट कनेक्शन में हमें इस तरह से ऑप्शन दिखाई देंगे। यहाँ Pivot Table थ्री यानी कि ये, ये Pivot Table थ्री है हमें और ये Pivot Table फोर फाइव है, तो हमने ये Pivot Table को भी सिलेक्ट कर लिया। ये दोनों Pivot Table को मैंने ये slicer के साथ कनेक्ट कर दिया। इसी तरह सेक्शन को भी मैं रिपोर्ट अप्लाई कर दूंगा। रिपोर्ट कनेक्शन में जाएंगे, Pivot Table थ्री है और Pivot Table फाइव दोनों सिलेक्ट करेंगे, ओके प्रेस करेंगे। अब फ्रेंड्स हम देखते हैं, देखो यहाँ सेवन हंड्रेड एंड एटी वन है, यहाँ पर भी सेम यही है, लेकिन जैसे मैंने स्टैंडर्ड फोर सिलेक्ट किया आप देख रहे हो वन हंड्रेड एंड थ्री और यहाँ पर भी इस तरह से दिखाई दे रहा है। जैसे मैंने स्टैंडर्ड फोर के अंदर बी सिलेक्शन किया तो आप देख रहे हो यहाँ थर्टी फाइव है और यहाँ पर भी थर्टी फाइव है। तो एक, एक ही साथ ये slicer का इम्पैक्ट दोनों टेबल पर हो रहा है। इसी तरह से आप स्टैंडर्ड टू सिलेक्ट करोगे, आप देख रहे हो सी, सी है ही नहीं, स्टैंडर्ड टू में सी नहीं है तो वो एनेबल नहीं हो रहा है, डिसेबल दिख रहा है। स्टैंडर्ड एक ए और बी यही है। अगर आप ऐसा चाहो कि मुझे मल्टीपल सिलेक्शन करना है तो कंट्रोल प्रेस करके टू और फोर दोनों को सिलेक्ट कीजिए। आप टू और फोर दोनों को एक साथ एक सेक्शन में सिलेक्ट कर पाओगे। आप ए और बी सेक्शन दोनों में सिलेक्ट करोगे, उसी तरह यहाँ से सिलेक्शन होता रहेगा। तो फ्रेंड्स ये है slicer का कमाल, और slicer यूज करना इतना आसान भी है। फ्रेंड्स मेरा वीडियो अच्छा लगा तो लाइक जरूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी प्रेस करें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक थैंक्स फॉर वॉचिंग। मैं हूं Yogesh Vyas from computer digiclass. Good bye.